Hello everyone, welcome to our YouTube channel and this is Naveen Rana. दोस्तों, हिंदी सीरीज़ का लेक्चर नंबर 15 मैं यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूँ और अगर आपने लेक्चर नंबर 14 नहीं देखा है तो पहले इस लेक्चर नंबर 14 को देखिएगा, उसी के बाद इस लेक्चर नंबर 15 को कंटिन्यू करिए, क्योंकि लेक्चर नंबर 14 में हमने अलंकार को शुरू किया है और आज इस अलंकार को जो है पार्ट टू इस लेक्चर नंबर 15 में हम डिस्कस कर रहे हैं। तो प्रीवियस लेक्चर में हमने क्या जाना था? अलंकार को जाना था, अलंकार क्या होते हैं, अलंकार के भेद को जाना था। अलंकार के भेद में हमने जाने थे शब्दालंकार, अर्थालंकार और उभयालंकार, तीन प्रकार के होते हैं अलंकार के भेद, जिसमें शब्दालंकार को हमने समझा तो शब्दालंकार के अंदर भी जो है इसके अलग-अलग भेद होते हैं, जिसमें से पहला जो है वो है अनुप्रास अलंकार। तो अनुप्रास अलंकार को हम यहाँ पे जान रहे हैं। दोस्तों, डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है कभी-कभी कि ऐसा पूछ देगा कि यमक अलंकार, यमक अलंकार कैसा अलंकार है, शब्दालंकार है या अर्थालंकार है, तो इसलिए आपको पता होना चाहिए। और अगर आपसे यही पूछा जाए कि अनुप्रास अलंकार कौन सा अलंकार है, शब्दालंकार या अर्थालंकार, तो आपको पता है ये किसका भेद है, शब्दालंकार का है। तो इसी तरीके से आपको ये भी देखना है कि ये शब्दालंकार के भेद चल रहे हैं अभी, तो इनको अलग से बनाना, ये शब्दालंकार वाले हैं और ये अर्थालंकार कौन-कौन से हैं। अभी जैसे कि आप जानेंगे यमक अलंकार, श्लेष अलंकार, रूपक, उपमा, ये सब जानेंगे तो उसमें आपको कन्फ्यूजन नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पे आप समझ रहे हैं शब्दालंकार के भेद हम करने जा रहे हैं। शब्दालंकार का जो पहला भेद है वो है अनुप्रास अलंकार। अब हमने अनुप्रास अलंकार को कल डिटेल से समझा था क्या होता है अनुप्रास अलंकार। जब काव्य में एक ही वर्ण की आवृत्ति बार बार हो तो अनुप्रास अलंकार होता है, जैसे कि ये। अब एक्चुअल में है क्या दोस्तों, अनुप्रास अलंकार जो है मैक्सिमम इतने ही जानते हैं सभी, इतना ही पढ़ते हैं, पर एक्चुअल में जो है अनुप्रास अलंकार के भी भेद होते हैं, ठीक है। ये भेद भी आपको पता होने बहुत ज़रूरी हैं। तो ये जो हम क्लास जो कर रहे हैं दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत डेप्थ में हम जा रहे हैं अलंकार के लिए, ठीक है। तो अलंकार के जो है छह भेद होते हैं। किस अलंकार के? अनुप्रास अलंकार के। अनुप्रास अलंकार कौन सा अलंकार है? शब्दालंकार। शब्दालंकार में हमने पहला जो पढ़ा है वो पढ़ा अनुप्रास अलंकार, और अनुप्रास के अलंकार के भी जो है इसके पांच भेद होते हैं, ठीक है। ये पांचों भेद आपको पता होने ज़रूरी हैं और इन्हीं पांचों भेदों को आज हम यहाँ पे डिटेल से समझने वाले हैं। क्लियर है? तो ये इसलिए है दोस्तों क्योंकि अगर आप सिर्फ अनुप्रास अलंकार की डेफिनेशन को समझ के चलते हैं, जैसे कि आपने समझ लिया कि ये क्या है, जब एक ही वर्ण की आवृत्ति बार बार होती है अनुप्रास अलंकार, आपने सिर्फ इतना ही जाना रहता है। मैक्सिमम बच्चों जो स्टूडेंट्स हैं मैक्सिमम इतना ही पढ़ते हैं अनुप्रास अलंकार, फिर आगे चल जाते हैं यमक पे, फिर श्लेष, ऐसे जानते हैं। अनुप्रास अलंकार के अंदर अगर आपने सारे भेद को जान लिया तभी आप अनुप्रास अलंकार को अच्छे से पहचान सकते हैं। तो गलतियां जो होती है वो यहीं से होती है। अब आपने सिर्फ इतना जाना था एक ही वर्ण की आवृत्ति बार बार हो रही, तो यहाँ पे ऐसा आपको दिया गया, तो आप यहाँ पे देख रहे हैं मुदित महिपति मंदिर आवे सेवक सचिव सहित सुमंत बुलाए, तो आप यहाँ पे दे रहे हैं माँ की आवृत्ति बार बार हो रही, इसलिए आपने बता दिया अनुप्रास अलंकार है। बट अगर आपके पास कुछ ऐसा आ जाए कुछ इस तरीके से आ जाए, मैं यहाँ पे बताता हूँ आगे, ऐसा कुछ आगे, लड़का तो लड़का ही है। तो अब आपको बोला जाए इसमें कौन सा अलंकार है, तो शायद आपको कन्फ्यूजन हो सकती है कि ये अनुप्रास अलंकार है या नहीं है। तो अब आप इसमें जो है इसको अनुप्रास अलंकार बताने में आपको थोड़ा सा झिझक होगी, क्योंकि ऐसा तो आपने अनुप्रास अलंकार की डेफिनेशन नहीं पढ़ी थी, बट एक्चुअल में क्या है, ये भी अनुप्रास अलंकार ही है। अगर आपके पास ऑप्शन इस तरीके से आ जाए, यमक अलंकार, श्लेष अलंकार या उपमा अलंकार, और चौथा आ जाए अनुप्रास अलंकार, ऐसा ऑप्शन आ जाएंगे आपके पास। और ये किसका, ये क्या है, जबकि ये तो लाटा अनुप्रास अलंकार है, ठीक है, ये लाटा अनुप्रास अलंकार है, पर लाटा अनुप्रास अलंकार किसका भेद है, अनुप्रास अलंकार का ही है। तो यहाँ पे आपको अनुप्रास अलंकार को टिक कर देना है। पर इसीलिए बता सकते हैं आप, अगर आपने जो है ये लाटा अनुप्रास अलंकार पढ़ा है तभी तो आपको पता चल रहा है कि ये अनुप्रास का ही भेद है, तो आप इसको अनुप्रास अलंकार ही कहेंगे, ठीक है। तो इसलिए हमें ये जानना जरूरी है, ताकि अब आपको, आपने सिंपल पढ़ी होती है अनुप्रास अलंकार की डेफिनेशन, तो आप इसको गलत कर देते, ये अनुप्रास अलंकार तो है ही नहीं, तो आपने इन तीनों में से टिक कर देना था जो कि गलत हो जाना था, ठीक है। तो इसलिए हमें जो है ये सारे जानने जरूरी है अनुप्रास अलंकार के भेद। तो अनुप्रास अलंकार के पांच भेद कौन कौन से हैं? पहला होता है छेकानु, छेकानुप्रास अलंकार, वृत्त्यानु अलंकार, प्रास अलंकार, लाटानुप्रास अलंकार, अत्यानु अलंकार और श्रुत्यानुप्रास अलंकार। ये पांच अलंकार होते हैं। डिटेल से पांचों को समझते हैं। चलिए सबसे पहले देखते हैं छेकानु, छेकानुप्रास अलंकार। छेकानुप्रास अलंकार की मैं कुछ आपको जो बताना, जो आपको डायरेक्ट जो मैं आपको हिंट दे रहा हूँ वो हिंट आपको याद रखनी है बस, ठीक है। क्या है पहला हिंट आप यहीं पे देख लीजिए, छेकानुप्रास अलंकार क्या होता है, जहाँ एक या अनेक वर्णों की केवल एक बार आवृत्ति होती है। क्या बोला, एक या अनेक वर्ण जो है वो एक ही बार आवृत्ति होती है, ज़्यादा बार नहीं है, ठीक है, एक ही बार होती है, ये पहली चीज़ तो ये है। दूसरी चीज़ जो मैं बताने जा रहा हूँ वो ये आपको याद रखना, स्वरूप एवं कर्म से अनेक व्यंजनों की एक बार आवृत्ति, मतलब ये स्वरूप से भी सही सेम होगा और आवृत्ति जो इसका जो कर्म होगा, मतलब जो अगर ये पहले नंबर पे का है तो यहाँ पे भी का पहले ही नंबर पे होगा, ठीक है, और इसकी आवृत्ति जो है एक ही बार होगी, बार बार नहीं होगी। तो ये हमारा छेकानुप्रास अलंकार का एग्जाम्पल हो जाएगा, ठीक है। इसमें जो है एक से अधिक व्यंजन रिपीट हो सकते हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए, और एक बार ही दोहराया जाएगा इसको, ये छेकानुप्रास अलंकार हो जाएगा। तो अब देखिए क्या क्या समझे, एग्जाम्पल से देखते हैं। कानन कठिन भयंकर भारी, घोर घाम हिमवारी बयारी। अब आप यहाँ पे देखेंगे जो ये का है ये पहले नंबर पे आ रहा है और इसमें भी का क्या है पहले नंबर पे आ रहा है, और ये एक ही बार रिपीट हो रहा है। क्या हो रहा है, एक ही बार रिपीट हो रहा है, इसमें लास्ट में ना हो रहा है, इस पर भी लास्ट में ना है। तो आप इसको देख सकते हैं, ये जो है इसका सीरियल नंबर कर्म नंबर भी एक सेम है, का का को ना ना का, ठीक है। तो ये क्या है, और एक ही बार रिपीट हो रहा, अगले ज़्यादा बार नहीं हो रहा। जैसे यहाँ पे घा आ रहा है और यहाँ पे भी घा आ रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे इसको देख सकते हैं, इसमें री लास्ट में आ रहा है, इसमें भी री लास्ट में आ रहा है। तो जब जो है सिर्फ एक ही बार ये का जो है आपको सिर्फ एक ही बार रिपीट हो रखा है, अगली बार नहीं है। अब ये घा भी सिर्फ एक ही बार रिपीट हो रखा, ज़्यादा बार नहीं है। ये रा भी सिर्फ एक ही बार रिपीट हो रखा है, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे क्या ध्यान रखना है, इसलिए आपको जो इस पद्यांश के पहले चरण में जो है का तथा भा वर्णों की आवृत्ति एवं दूसरे में जो है घा वर्ण की आवृत्ति एक एक बार आवृत्ति हुई है, यही छेकानुप्रास अलंकार है। क्या आपको ये छेकानुप्रास अलंकार समझ आया? ठीक है, सभी को अगर हम देख लेंगे उसके बाद आपको अच्छे से इनको कंपेयर करना आ जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, वृत्त्यानुप्रास अलंकार। दूसरा जो आता है वृत्त्यानुप्रास अलंकार आता है, ठीक है। वृत्त्यानुप्रास अलंकार क्या होता है? जहाँ एक या अनेक वर्णों की अनेक बार आवृत्ति होती है, मतलब इसका अपोजिट, छेकानुप्रास अलंकार का अपोजिट हो जाएगा। इसमें क्या होता है, एक ही वर्ण की आवृत्ति सिर्फ एक ही बार हो रही थी और ये क्रम में भी हो रहा था, ठीक है। अब वृत्त्यानुप्रास में क्या हो जाएगा, एक या अनेक वर्णों की आवृत्ति अनेक बार हो जाएगी, मतलब बहुत बार आ जाएंगे। जैसे यहाँ पे देखेंगे आप, चारों चंद्र की चंचल किरणें खेल रही जल थल में, तो यहाँ पे आप देखेंगे चा चा और यहाँ पे भी चा, ठीक है, और यहाँ पे भी आ रहा है। तो इसकी जो आवृत्ति क्या है, बार बार आ रही है। तो जब ये बार बार आएगा तब आपका ये क्या हो जाएगा, वृत्त्यानुप्रास अलंकार हो जाएगा। क्लियर हो गया आपको, ठीक है। तो ये हो जाएगा। यहाँ पर देखेंगे वृत्ति के अनुसार चा वर्ण की आवृत्ति क्या हो रही, अनेक बार हुई है, इसलिए ये वृत्त्यानुप्रास अलंकार हो जाएगा। क्लियर हो गया। हम किसके ये भाग पढ़ रहे हैं, किसके भेद पढ़ रहे हैं, हम अनुप्रास अलंकार के भेद पढ़ रहे हैं, ठीक है। चलिए, तो ये चीज़ आपकी क्लियर हो गई, आपका छेकानुप्रास अलंकार क्लियर हो चुका है और वृत्त्यानुप्रास अलंकार भी डन है। अब इसके बाद आता है तीसरे नंबर पे लाटानुप्रास अलंकार। लाटानुप्रास अलंकार को देखते हैं, इसको समझते हैं। लाटानुप्रास अलंकार क्या होता है? लाटानुप्रास अलंकार की अगर हम डेफिनेशन पे जाएंगे तो तात्पर्य मात्र के भेद से शब्द व अर्थ दोनों के भेद से है। नहीं समझ आया? इसका मतलब ये है कि इसमें क्या होता है, एक शब्द हो या वाक्य हो, इसमें या तो शब्द या वाक्य या खंड की आवृत्ति होती है, मतलब पूरा शब्द ही जो है रिपीट होता है, पूरा शब्द रिपीट होता है। जैसे कि आप इनमें देख रहे होंगे, इनमें आपको क्या दिख रहा है, चा एक एक वर्ण वर्ण जो हो रहा है वो रिपीट हो रहा है। इसमें क्या बोल रहा है ये, अब जो है सीधे पूरा का पूरा एक शब्द जो है, शब्द भी रिपीट हो सकता है, पूरा वाक्य भी रिपीट हो सकता है, वाक्य पूरा वाक्य भी रिपीट हो सकता है। और इसका जो अर्थ जो है, इसका जो है तात्पर्य में भेद होगा। मतलब क्या है, इसका तात्पर्य जो होगा उसमें भेद होगा, मतलब होंगे तो सेम, पर इसका जो तात्पर्य होगा वो अलग अलग हो जाएगा। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे दे रखा है लड़का तो लड़का ही है। अब यहाँ पे लड़का है, ये लड़का रिपीट हो रखा है। अब यहाँ पे लड़का तो लड़का ही है ना, अब इसको समझना आप, इसका जो यहाँ पे तात्पर्य है ये कुछ अलग होगा, इसका तात्पर्य अलग होगा। देखो यहाँ पे इसको अगर ध्यान से समझेंगे तो क्या कहने का मतलब है, लड़का तो लड़का ही है। अब यहाँ पे जो लड़का है इसका मतलब क्या हो जाएगा, यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे जो लड़का है सामान्य बालक है, क्या है, एक सामान्य बालक है। और ये एक लड़का जो है उसका संबंध होनहार से बता रहा है, बोलते हैं ना लड़के तो लड़के ही होते हैं आखिर, बोलते हैं इस तरीके से। तो यही है यहाँ पे कहने का मतलब, ये तो लड़का एक जाति वाली बात होगी कि लड़के लड़के होकर एक लड़के की बात होती है, समझ रहे हो ना। तो आप समझने की कोशिश करिए इसमें हो क्या रहा है एक्चुअल में। इसमें इस, इस वाले लड़के को एक क्या बताया गया, एक होनहार बताया गया, इसका संबंध एक होनहार से बताया गया है, ये इसका गुण बताया गया इसमें कि लड़का तो लड़का ही है। तो इस वाले लड़का का जो है यहाँ पे एक गुण बताया गया है, इस वाले लड़के का मतलब एक प्रकार के एक गुण है, जैसे हम बोलते हैं लड़के तो लड़के ही होते हैं, बोलते हैं ना, तो इस तरीके से इसको है। तो आप समझ गए होंगे लाटानुप्रास अलंकार क्या होता है, ठीक है। आप इतना डेप्थ आएगा नहीं आपके, ये ऐसे जो यूके ट्रिपल एस सी नहीं पूछेगा कि भाई बताओ इसमें कौन सा अलंकार है, लाटानुप्रास अलंकार या फिर वृत्तानुप्रास अलंकार या छेकानुप्रास अलंकार, ऐसे ऑप्शन में आपको नहीं देने वाला है। बट ये हमें जानने क्यों ज़रूरी है, इसलिए ज़रूरी है कि अगर आपके पास ऐसा आ जाए कि लड़का तो लड़का ही है और बोला जाए इसमें कौन सा अलंकार है, और आपको ऑप्शन में ये दे दिया अनुप्रास अलंकार, यमक अलंकार, श्लेष अलंकार या उपमा अलंकार, तब आपको कन्फ्यूजन हो जाएगी, क्योंकि आपने अनुप्रास अलंकार में सिर्फ पहली वाली डेफिनेशन पढ़ी थी अनुप्रास की है ही, जिसमें रिपीट टू रिपीट होते हैं, इसमें तो ऐसा रिपीट टू रिपीट हो नहीं रहा था, तो आपको इसमें कन्फ्यूजन हो सकती है। इसलिए हम अगर इन सबको जान ले पांचों भेदों को तो आपको गलती नहीं होगी। आप इसको क्या बोलेंगे, ऐसे ऑप्शन दिए जाएंगे आपके पास चार ऑप्शन, ठीक है, तो आप समझ जाएंगे ये लड़का तो लड़के हमने पढ़ा था, ये तो लाटानुप्रास अलंकार है, यानी कि अनुप्रास का भेद है, तो आपका आंसर अनुप्रास अलंकार आ जाएगा, समझ रहे हो। इसलिए हमें जानना जरूरी है, बस ज़्यादा डेप्थ में नहीं, आप बस इतना जान लीजिए कि कैसे आप इसको थोड़ा मतलब समझ आए लाटानुप्रास अलंकार में क्या होता है। ठीक हो गया। एक और एग्जाम्पल दूं आपको, ठीक है, एक और एग्जाम्पल देता हूँ। जैसे मैंने लिखा तेग बहादुर, ठीक है, तेग बहादुर, हाँ वे वही थे गुरु पदवी के पात्र समर्थ, ठीक है। समझ नहीं आ रही होगी राइटिंग, आ, आ, मेरे शब्दों पे जो मैं बोल रहा हूँ उस पर भी ध्यान दें। फिर से लिखा है यही लाइन, तेग बहादुर, ठीक है, तेग बहादुर हाँ वही थे और गुरु पदवी, गुरु पदवी के, गुरु पदवी के थी जिनके अर्थ, ठीक है, जिनके अर्थ इस तरीके से दे दिया और बोला जाएगा इसमें कौन सा कौन सा अलंकार है, तो आप इसको समझ जाएंगे। देखो इसमें क्या दे रखा, तेग बहादुर हाँ वही थे गुरु पदवी के पात्र समर्थ, तेग बहादुर हाँ वही थे गुरु पदवी के थी जिनके अर्थ, तो इस तरीके से दे गया। तो आप इसको समझ जाएंगे ये तो पूरा का पूरा जो है यहाँ पर वाक्य, यहाँ तक तो ये सीधे पूरा कॉपी करा हुआ है, मतलब सेम सेम दे रखा है। तो आप समझ जाएंगे इसको, इसकी तो आवृत्ति बार बार हो रही है। और यहाँ पे जो कहने का मतलब था इसका पहले वाले का, गुरु पदवी के योग्य, मतलब जो ये गुरु थे तेज बहादुर गुरु जो सिख के नौवें गुरु थे, ये कहा गया कि ये जो गुरु पद के लिए योग्य उम्मीदवार यही थे एक्चुअल में, ये बोला जा रहा है। और इस वाली लाइन में क्या बोल रहा है, तेग बहादुर हाँ ही वही थे गुरु पदवी के लिए जिनके अर्थ, इसमें कहा जा रहा है कि गुरु की जो पदवी है ना, वो पदवी बनी किसके लिए थी, वो तेग बहादुर के लिए बनी थी। मतलब दोनों में ये अंतर आया है कि इसमें यह कहा गया जो तेग बहादुर, जो ये गुरु की पद है, जो गुरु की पदवी है, ठीक है, जो गुरु की पदवी है वो किसके लिए बनी, किसके योग्य है, इसका योग्य उम्मीदवार कौन है, इसका योग्य उम्मीदवार है तेग बहादुर जी। और यहाँ पे क्या कहा गया है, जो तेग बहादुर जी हैं, मतलब ये गुरु की पदवी जो है ये किसके लिए बनी है, यहाँ पे ये बनाया गया है तेग बहादुर जी के लिए। मतलब यहाँ पे ये बनाया गया है कि ये पद जो है उनके लिए बना गया, और यहाँ पे जो बताया गया है ये योग्य हैं उसके, ठीक है। तो इस तरीके से अगर आपके पास सेंटेंस आएगा तो आप इसको समझ सकते हैं, ज़्यादा इसमें कुछ ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो छेकानुप्रास अलंकार आपको क्लियर हो गया ऐसा मैं मान रहा हूँ। प्रत्यानुप्रास अलंकार, लाटानुप्रास अलंकार। अब हम आगे बढ़ते हैं, चौथे नंबर पे आता है अत्यानुप्रास अलंकार। क्या आता है, अंत्यानुप्रास अलंकार। इसमें क्या होता है, इसमें सिर्फ कुछ भी नहीं है, इसमें तुक मिलना है। इसमें देखेंगे जहां पद के अंत में, अंत में आपको देखना है, अंत में एक ही वर्ण हो, मतलब सेम वर्ण हो, जैसे ये सेम वर्ण हो, जैसे ये सेम वर्ण है, ऐसा हो, या फिर स्वर की सामान्य आवृत्ति हो, मतलब मिलती जुलती आवृत्ति हो, उसे हम अंत्यानुप्रास अलंकार कहते हैं। नहीं समझ आया, सीधी बात यह है जिसमें आपको लास्ट में जो है एक सेम सेम वर्ड देखने को मिले या आपको उसमें तुक मिलता हुआ मिले। इसमें तुक पे आप ध्यान दें, तुक, तुक मिलता हुआ मिले, बस ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं। आपके पास नहीं पूछा जाने वाला है एग्जाम में कि अंत्यानुप्रास अलंकार आपके ऑप्शन में नहीं आने वाला, बस आप इसको जान ले। क्या आएगा देखो, इस एग्जाम्पल से देखो, गुरुपद मृदु मंजुल अंजन नयन अमीय दृग दोष विभंजन। तो आप विभंजन अंजन, ये लास्ट में आप देख रहे हैं ये तुक मिल रहे हैं, तो आप यही समझ ले अंत के एक ही वर्ण जो है, मतलब जहाँ पर पद के अंतिम वर्ण जो है सेम सेम लगे, ठीक है। यहाँ पे देखो, तुझे देखा तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम। तो यहाँ पे सनम सनम, तो आप समझ जाएंगे, ठीक है। जिसमें लास्ट में इस तरीके से मिल रहे हैं, तुक मिल रहे हैं, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, अंत्यानुप्रास अलंकार, यानी कि ये भी एक अनुप्रास अलंकार का ही एग्जाम्पल रहने वाला है। ठीक हो गया। चलिए अब आते हैं लास्ट, श्रुत्यानुप्रास अलंकार। क्या है? श्रुत्यानुप्रास अलंकार है लास्ट वाला, ये भी इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या है देखो, श्रुत्यानुप्रास अलंकार जिस वाक्य को सुनने से कानों को मधुर लगे, ऐसा पुनः आवृत्ति वाले वर्णों के कारण शब्द कर्ण प्रिय हो, उसे हम श्रुत्यानुप्रास अलंकार कहते हैं। मतलब ये है, जिन वाक्य को सुन के आपको, आपके कानों को कैसा फील हो, बहुत अच्छा लगे, आपको सुन के बहुत मधुर सी लगे, बहुत शांति से मिले आपको, वो हम कह सकते हैं श्रुत्यानुप्रास अलंकार। ठीक है, एग्जाम्पल देखो यहाँ पे, रघुपति राघव राजा राम, सुना है ना आपने? ठीक है, तो कितना इसको सुनते जब आप कितना आनंद आता है, है ना, बहुत मधुर से आ, मधुर सी इसकी ऐसे कानों को बहुत शांति सी मिलती है अंदर से। ठीक है, तो आप इसको बोल के देखिएगा। ठीक है, तो इसमें आपको क्या लग रहा है, क्या होगा ये श्रुत्यानुप्रास अलंकार। आप समझ सकते हो, सुन श्रुत्यानु मतलब आप सुनने की बात कर सकते हैं, आप जैसे सुनने मतलब जिस जो आपको सुनने में अच्छे लग रहे हैं, श्रुत्यानुप्रास अलंकार है। यानी कि ये भी क्या है, एक अनुप्रास अलंकार का ही एग्जाम्पल है। किनल हो रहा है। एक इसमें एक और चीज़ आपको पता होना चाहिए कि इसमें श्रुत्यानुप्रास अलंकार में वो ये है। इसके अलावा आपको ये याद रखना है कि एक ही वर्ग के कई वर्णों की आवृत्ति होती है। नहीं समझ आया, एक ही वर्ग के कई वर्णों की आवृत्ति, यानी कि यहाँ पे देखो, दिमांत था थे दिन नाथ न डूबते, इसमें क्या हो रहा है, एक ही वर्ग, इसमें रिपीट कौन कौन से हो रहे देखो, रिपीट कौन से हो रहे देखो, दी दी हो रहे हैं, ठीक है, यानी कि दा दा रिपीट हो रहा, इसमें क्या हो रहा, दिमांता, ता भी आ रहा है, रिपीट हो रहा है, ता यहाँ पे भी आ रहा है, देखो तो डूबते दिमांत आ रहा है, ता भी आ रहा है, था की था भी रिपीट हो रहा, था थे, ठीक है, नाथ ये आ रहा, तो इनकी ना की भी रिपीट हो रहे हैं, दिन दिमांत था थे दिन ना नाथ डूबते, ठीक है, तो ये सब रिपीट हो रहे हैं इसमें चार। अब आप ये देखेंगे ना, ये चार रिपीट हो रहे हैं इसमें, ये चारों जो है ना ये एक ही वर्ग में आते हैं। क्या आते हैं, एक ही वर्ग में आते हैं। किस वर्ग में आते हैं ये, ता वर्ग में आते हैं। ध्यान दीजिए, ता वर्ग के हैं ये। ता वर्ग में क्या क्या आता है, ता, था, दा, धा और ना, ये आते हैं ना ता वर्ग में। अब ये देखो ता वर्ग में ता ये भी आ रखा है यहाँ से, ता था भी आ रखा है यहाँ से, दा भी यहाँ यहाँ से आ रखा, धा और ना भी यहाँ से आ रखा। तो मतलब क्या है, जब एक ही वर्ग के कई वर्णों की आवृत्ति हो, मतलब ये एक ही वर्ग के हैं सारे, एक ही वर्ग के हैं और वो बार बार क्या आ रहे हैं, उनकी आवृत्ति हो रही है, तो आपका श्रुत्यानुप्रास अलंकार हो जाएगा। क्लियर हो गया आपको ये।
ठीक है, तो इस तरीके के आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए। तो श्रुत्यानुप्रास अलंकार आपको क्लियर हो गया है। एक और एग्जाम्पल इसका मैं दे सकता हूँ, जैसे कि तरनी तनुजा तट तमाल तरुवर बहुछाए। अब उसमें क्या हो रहा है, ता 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 बार बार रिपीट हो रहा है और वो एक ही उसमें आता है, ठीक है। तो ये भी आपका वृत्तानुप्रास अलंकार हो जाएगा, ठीक है। चलिए, सॉरी, ये श्रुत्यानुप्रास अलंकार था, वो जो मैंने अभी एग्जाम्पल बताया वो वृत्तानुप्रास अलंकार का बताया, सॉरी फॉर that. तो अब मैं एक बार सारे सबको रिवाइज कर लेता हूँ एक एक करके, देखिएगा। अनुप्रास अलंकार के पांच भेद, पांच भेद होते हैं, ठीक है। पहला भेद छेकानुप्रास अलंकार। छेकानुप्रास अलंकार क्या होते हैं? छेकानुप्रास अलंकार वो होते हैं जहाँ क्या होते हैं, एक जहाँ पर एक या अनेक वर्णों की केवल एक ही बार आवृत्ति हो, चाहे वो एक ही वर्ड एक ही हो, वो उसकी सिर्फ जो रिपीट होगा उसकी आवृत्ति सिर्फ एक ही बार होगी। ये का सिर्फ एक ही बार आया, कानन कठिन ना भी एक ही बार, अब नहीं आएंगे दोबारा ये, अब कोई और होगा, जैसे घा आ रहा, घा ही एक बार आ गया, फिर यहाँ पर रा आ रहा, मतलब एक को अनेक वर्ण भी हो सकते हैं। यहाँ पे वर्ण क्या है, एक का की का की आवृत्ति हो रही है, घा की आवृत्ति हो रही है, रा की आवृत्ति हो रही है, मतलब वर्ण बहुत सारे हो सकते हैं, पर आवृत्ति सिर्फ एक ही बार होगी। तो ये हमारा छेकानुप्रास अलंकार डन हो गया पहला। दूसरा वृत्तानुप्रास अलंकार क्या था? वृत्तानुप्रास ये था जहाँ पर एक या अनेक वर्णों की आवृत्ति अनेक बार हो, बस सीधा उसका उल्टा हो जाएगा। इनकी चारु चंद्र की चंचल किरण है, यहाँ पे चा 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 बार बार रिपीट हो रही है, ठीक है। तो ज़्यादा भी हो सकते हैं, एक हो या अनेक भी हो सकते हैं, ठीक है। चा की जगह कोई और भी हो सकता है, चा जैसा ही और कुछ और की भी रिपीट हो रहा बार बार, तो वो भी हमारा वृत्तानुप्रास में आ जाएगा। क्लियर हो गया दो। तीसरा हमने जाना लाटानुप्रास। लाटानुप्रास में हमने जाना था इसमें क्या होता है, लाटानुप्रास में होता है जो है, इसमें शब्द या वाक्य खंड की पूरी आवृत्ति होती है, मतलब ठीक है, और इसका तात्पर्य अलग होता है, ठीक है। तो जैसा आपने देखा पूरा शब्द ही आ रहा है, लड़का तो लड़का ही है, ठीक है। एक और एग्जांपल बोलूँ मैं, वही वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरे, ठीक है। अब ऐसा आ गया, ऐसा आ गया आपके पास, वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरे, तो इसमें कौन सा अलंकार होगा? तो आपको पता होना चाहिए, वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरे, तो ये मनुष्य और मनुष्य, ठीक है। आप यहाँ पे समझ सकते हैं, यहाँ पे कर्ता वाला काम कारक बन रहा है, ये वही मनुष्य है, मतलब कर्ता की बात हो रही है, जो मनुष्य के लिए मरे, यहाँ पर संप्रदान के लिए, संप्रदान के काम कर रहा है, ठीक है। तो आपको ये चीज़ यहाँ पे क्लियर होनी चाहिए, ये लाटानुप्रास अलंकार का एग्जाम्पल हो जाएगा, ठीक हो गया। इसके अलावा जो है हमने जाना था अत्यानुप्रास अलंकार। अत्यानुप्रास अलंकार में मैंने क्या बोला, तुक जिसमें मिलता है, क्या मिलता है, तुक मिलता है। जैसे कि ये बोला, तुझे देखा तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम, ये दोनों सेम सेम मिले लास्ट में, जैसे अंजन भंजन, ठीक है, ऐसे जो मिले लास्ट में तुक मिले, अंत्यानुप्रास अलंकार।
लास्ट हमने जो जाना है श्रुत्यानुप्रास अलंकार। श्रुत्यानुप्रास अलंकार में हमने दो जाने थे। एक तो है जो हमारे कानों को सुनने में बहुत अच्छा लगे, रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम, ऐसा कुछ हो तो आपको सुनने में अच्छा लग रहा है, ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा क्या, श्रुत्यानुप्रास अलंकार। और इसके अलावा एक ये है जो एक ही वर्ग के कई वर्णों की आवृत्ति अगर बार बार हो रही होती है तो वो भी श्रुत्यानुप्रास अलंकार में एग्जाम्पल हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा ये कंप्लीट होता है। कौन सा, पहला वाला जो शब्दालंकार का पहला भेद हमने जो पढ़ा था, शब्दालंकार का पहला भेद अनुप्रास अलंकार हमारा कंप्लीट हो गया है, ठीक है। इस तरीके से हमने अनुप्रास अलंकार को अच्छे से सीख लिया है। अनुप्रास अलंकार की डेफिनेशन, अनुप्रास अलंकार के भेद पांचों को हमने अच्छे से जान लिया है। अब आपके पास अनुप्रास अलंकार का कोई भी एग्जाम्पल आता है तो आपका वो गलत नहीं होना चाहिए। प्रैक्टिस के लिए आपको यहाँ से देखिएगा, इन सारों को देखो, अनुप्रास अलंकार के सारे एग्जाम्पल है। यहाँ पे आप देखेंगे कल कानन कुंडन मोर पखा उर में बनमाल विराजती, इनको आप पढ़ें और इनमें देखिए कौन कौन सा अलंकार है। चमक गई चपला चमचम, ठीक है, इनको देखें आप, इनको पढ़ें, ये सारे एग्जाम्पल किसके हैं, ये अनुप्रास अलंकार के हैं। बट आपको इनको देख के पढ़ के आपको ये जानना है ये कौन सा अलंकार है। वृत्तानुप्रास है, छेकानुप्रास है, लाटानुप्रास है, श्रुत्यानुप्रास है, ये आप इनको अपनी प्रैक्टिस के लिए कर सकते हैं। ये और भी है, जैसे रिजी रिजी रहसी रहसी हंसी हंसी उठे सांसें भरी, तो ये आपको पता होना चाहिए। क्या बताया था सर ने, पहला वाला छेकानुप्रास अलंकार का ये एग्जाम्पल होने वाला है। क्यों होगा, क्योंकि सर ने बताया चाहिए इसकी रिपीट एक ही बार हो रही है, जैसे रिझी और रिझी, री की री, रिझी रिझी, तो ये यही होगा। तो अब रहसी रा भी हो रहा, हा भी आ रहा, रहसी रहसी, तो ये एक ही एक बार रिपीट हो रहे हैं, ज़्यादा बार नहीं हो रहे। जैसे हंसी हंसी, ये एक ही एक बार रिपीट हो रहे हैं। तो जब एक एक बार रिपीट होते हैं, चाहे वो कितने भी हो, तो ये हमारा कौन सा वाला होता है, पहला वाला छेकानुप्रास अलंकार, ठीक है। तो इस तरीके से आपने इनकी प्रैक्टिस करो। ये सारे जो एग्जाम्पल है किसके हैं, ये अनुप्रास अलंकार के हैं। मुदित महिपति मंदिर आवे, सेवक सचिव सुमंत बुलाए, तो ये आपका कौन सा हो जाएगा, इसको आप अगर बोलूँ मैं ये किसका हो जाएगा, तो आपको इसका भी आसानी से पता होना चाहिए कि ये भी जो है इसी में से ही किसी का एक एग्जाम्पल है, अनुप्रास अलंकार का ही एक एग्जाम्पल है। तो आपको इसमें गलतियाँ नहीं करनी है कि आप कहीं बाहर चले गए, उपमा अलंकार या श्लेष अलंकार या रूपक, इन पे आपको नहीं जाना है, ठीक है। तो ये आप समझेंगे। तो आप जैसे मैं अभी लिख रहा था ना, ये तेग बहादुर हाँ वही थे गुरु पदवी के पात्र समर्थ, तेग बहादुर हाँ वही थे गुरु पदवी जिनके पास, तो ये वही वाला जो मैं अभी बता रहा था, ठीक है। तो ये भी किसका एग्जाम्पल है, आपको क्लियर हो गया होगा। तो अभी अगर आपको थोड़ा सा भी डाउट है तो ये डाउट कब क्लियर होंगे, जब आप किसको, जब आप बाकी के अलंकार पढ़ेंगे। जैसे मैं श्लेष पढ़ाऊँ आपको, जब मैं श्लेष पढ़ाऊँगा तो उसमें आपको बिल्कुल अलग मिलेगा, तो तब आप कंपैरिजन कर सकते हैं कि ये श्लेष अलंकार का एग्जाम्पल है, अनुप्रास अलंकार में तो ये सब होते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल आपको इनको जो है अच्छे से समझना है और बार बार रिवीजन करना है इनका, ताकि आपको ये याद रह जाए। चलो इस लेक्चर में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। और नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करेंगे यमक और श्लेष अलंकार, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको वो अच्छे से समझ आ जाते हैं तो आप आसानी से जो है इनमें जो है डिफरेंस कर सकते हैं कि अनुप्रास अलंकार कैसे अलग हैं श्लेष और यमक से। तो ये आपको जो है डिफरेंस करना आना चाहिए। ये सब हम जानेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। वीडियो अच्छा लगा लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। Thanks for watching and thank you.